श्यामा प्रसाद जी के जीवन को इतने कम समय में पूरा बताना असंभव है, मगर मैं इनके जीवन के तीन बड़े बिंदुओं को छूना पसंद करूंगा। एक, ये तीन कंट्रीब्यूशन श्यामा प्रसाद जी के ऐसे हैं जो देश की जनता ने कृतज्ञता के साथ हमेशा याद रखने चाहिए। एक, बंगाल का विभाजन कराना। दूसरा, कश्मीर के बारे में आंदोलन कर कर अपने जान की, अपने प्राण की आहुति देना। और तीसरा, भारतीय जनसंघ की स्थापना कर कर एक वैकल्पिक विचारधारा की शुरुआत 50 के दशक के अंदर करना। श्यामा प्रसाद जी ने इस बात को समझा था और एक आंदोलन खड़ा किया। बांग्ला बुद्धिजीवियों को इकट्ठा किया, एक सम्मेलन बुलाया और उसके अंदर चर्चा की कि आने वाले दिनों में क्या होने वाला है। और उस वक्त एक अलग प्रांत की रचना की मांग को उन्होंने बुलंद करी। अमृत बाजार पत्रिका ने आंदोलन थोड़ा गति मिला तो एक सर्वे किया और जो पश्चिम बंगाल आज का है उसके सर्वे में अठानवे प्रतिशत लोगों ने कहा कि बंगाल का विभाजन होना चाहिए। और इस सारी चीजों को लेकर वो गवर्नर जनरल को भी मिले और गवर्नर जनरल को मिलने, मिलने के बाद ये तय हुआ कि बंगाल का विभाजन होगा और एक हिस्सा हिंदुस्तान में रहेगा, एक हिस्सा पाकिस्तान में जाएगा। अगर श्यामा प्रसाद जी ये न करते तो आज हिंदुस्तान का नक्शा ऐसा न होता, कलकत्ता भी भारत में न होता। पूरा पश्चिम बंगाल आज किसी एक व्यक्ति के कारण बचा है। एक व्यक्ति के कारण ऐसा कहना ठीक नहीं है, मगर मैं इसलिए कहने की धृष्टता कर सकता हूं, केवल और केवल श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने इस बात को परखा था और उसको आंदोलन कर कर आज बंगाल बच गया था।